भारतीय समाज में लंबे समय से चला आ रहा बेटे बेटियों में फर्क अब समाज से मिट रहा है। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पिछले तीन दशकों में ऐसे परिवारों की तादाद बढ़ी है जिन्होंने बेटी के जन्म के बाद ही परिवार नियोजन अपना लिया। इससे मालूम पड़ता है कि समाज में लैंगिक भेदभाव के खिलाफ जागरूकता बढ़ रही है। यही वजह है कि अब लोग बेटों का मोह छोड़ सिर्फ बेटी के पैदा होने के बाद ही नसबंदी कराने में बिल्कुल नहीं झिझक रहे हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ survey के मुताबिक जहां उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में 16 फीसदी जोड़ों ने दो बेटियों के बाद नसबंदी कराया था, वहीं साल 2015-16 में ये आंकड़ा लगभग दोगुना तैंतीस दशमलव छह फीसदी हो गया। इसके अलावा तीन बेटियों वाले जोड़ों में भी सुधार हुआ है और इसका भी अनुपात 20 फीसदी से बढ़कर चौंतीस फीसदी हो गया। International Institute of Population Sciences की रिपोर्ट बताती है कि आज भी परिवार में बेटों की पसंद बरकरार है, लेकिन सबसे ज्यादा बेटों की चाहत वाले पंजाब, हरियाणा और महाराष्ट्र जैसे राज्यों में भी अब ये मानसिकता खत्म हो रही है। शोधकर्ताओं का मानना है कि विवाहित जोड़ों में सिर्फ बेटियों की पसंद में बढ़ोतरी हुई है। शोधकर्ता बताते हैं कि सिर्फ बेटियों के जन्म के बाद परिवार नियोजन अपनाने से बेटियों के खिलाफ घरेलू हिंसा में भी कमी आई है। नई स्वास्थ्य रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब, हरियाणा और महाराष्ट्र तीन ऐसे राज्य हैं जहां बेटों को ज्यादा प्राथमिकता दी जाती है, जबकि केरल, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों में बेटे कम और बेटियां ज्यादा पसंद की जाती हैं। survey से पता चलता है कि एक बच्चे, खासतौर पर एक बेटी के बाद ही नसबंदी कराने वाले विवाहित जोड़ों की तादाद पंजाब में एक दशमलव पाँच फीसदी से बढ़कर तीन दशमलव एक फीसदी हो गई है, जबकि हरियाणा में शून्य दशमलव सात फीसदी से पाँच दशमलव एक फीसदी और महाराष्ट्र में पाँच दशमलव चार फीसदी से बढ़कर दस दशमलव तीन फीसदी पर पहुंच गया है। इसी तरह दो बच्चों, खासतौर पर दो बेटियों के बाद नसबंदी कराने वाले जोड़ों की तादाद पंजाब में चार दशमलव सात फीसदी से बढ़कर सात दशमलव नौ फीसदी पर पहुंच गई है। वहीं हरियाणा में दो दशमलव नौ फीसदी से बढ़कर नौ दशमलव नौ फीसदी और महाराष्ट्र में पच्चीस फीसदी से छत्तीस फीसदी हो गया है। survey के मुताबिक ऐसे जोड़े जो या तो नसबंदी करा चुके हैं या सिर्फ एक बेटी के बाद ही परिवार नियोजन चाहते हैं, उनकी तादाद बड़ी है। बेटों की उच्च प्राथमिकता देने वाले राज्य पंजाब में ये आठ फीसदी, हरियाणा में बीस फीसदी और महाराष्ट्र में दस फीसदी तक बढ़ी है। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में एक बेटी के बाद ही नसबंदी या ज्यादा बच्चे नहीं चाहने वाले जोड़ों की तादाद इक्कीस फीसदी है। आसान भाषा में कहें तो भारत में बेटियों की स्वीकार्यता बड़ी है और लैंगिक भेदभाव समाज में धीरे ही सही लेकिन मिट रहा है। मोहम्मद नूरुद्दीन की रिपोर्ट, गो न्यूज़।